हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बनाएंगे स्लीव का एक बहुत ही Beautiful डिज़ाइन। तो इस डिज़ाइन को हम डोरी लूप्स और लेस के साथ बना के तैयार करेंगे। ये बिल्कुल नया डिज़ाइन है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, ये मैंने अपनी स्लीव ली है और इसकी मैंने कटिंग पहले से ही कर रखी है, ये आप देख सकते हो। तो देखिए, स्लीव की जो लंबाई है वो मैं तैयार रखूँगी सोलह इंच। तो मैंने इसकी लंबाई रखी है सवा सोलह इंच। मैंने नीचे मोड़ने के लिए इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं रखा है, बस मैंने ऊपर की सिलाई के लिए दो सूत एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है। तो इसलिए मैंने इसकी जो कटिंग है सवा सोलह इंच की की है और तैयार स्लीव हमारी सोलह इंच रहेगी। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने एक पेपर लिया है और इस पेपर पे मैंने दो सीधी सीधी लाइन लगाई हुई हैं, ये आप देख सकते हो। तो देखिए, जो पहले वाली लाइन है वो मैंने यहाँ से पौने इंच की दूरी पे लगाई है और दूसरी वाली लाइन है इसमें मैंने एक इंच से एक सूत का गैप रखा है, यानी कि एक इंच से एक सूत कम है ये वाला गैप, और ये पौने इंच की दूरी पे है। और यहाँ पे जो मैंने ये निशान लगाए हैं ये मैंने एक एक इंच की दूरी पे लगाए हैं, ये आप देख सकते हो। ये देखिए, ये मैंने एक एक इंच की दूरी पे पूरे पेपर के ऊपर निशान लगा लिए हैं। आप इनको पौने इंच की दूरी पे भी लगा सकते हो। अब देखिए, डिज़ाइन बनाने के लिए हमें चाहिए डोरी। तो मैंने यहाँ पे डोरी के जो टुकड़े हैं वो कट करके रखे हुए हैं। अगर आपको डोरी बनाना नहीं आता है तो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आप डोरी बनाना सीख सकते हैं। तो इनकी जो लंबाई है वो मैंने सवा तीन इंच रखी है, ये आप देख सकते हो। अब देखिए, जो मैंने एक एक इंच की दूरी पर निशान लगाए हैं, यहाँ से हमको ऐसे अटैच करना है। एक निशान को यहाँ पे ऐसे छोड़ देंगे और यहाँ इस निशान से हम इनको अटैच करना शुरू करेंगे। जो ये निशान हमने लगाए हैं इनके बीच में डोरी को रखेंगे और यहाँ से इस लाइन के बाहर डोरी नहीं निकालनी है। तो इस तरह से आप लूप बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट बनेंगे। कई बार हम डोरी से डिज़ाइन बनाते हैं तो हमारे जो लूप्स हैं कोई छोटा कोई बड़ा ऐसे बन जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा आइडिया है। इस तरीके से आप लूप्स बनाएंगे तो बिल्कुल एक जैसा डिज़ाइन आपका बनके तैयार होगा। तो बस इसी तरह से हमको डोरी अटैच इस पे कर लेनी है। ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरीके से हम पूरे पेपर के ऊपर ये डोरी लूप्स बना के तैयार कर लेंगे और बिल्कुल हमारे लूप्स एक जैसे बनेंगे। तो मैं आपको ये बनाकर फिर दिखाती हूँ।
तो ये लीजिए, सारे लूप्स मैंने बना लिए हैं। अब यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा पेपर है, जो भी एक्स्ट्रा डोरी है, इनको हम कट कर देंगे। और यहाँ पे हमको बस एक पैर का मार्जिन रखते हुए कटिंग कर लेनी है। तो ये मैंने इस तरीके से कटिंग कर ली है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे मैंने एक कपड़े की पट्टी ली है, तो इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग मैंने पौने दो इंच रखी है। अब इसको हम एक साइड से ऐसे मोड़ेंगे, ये देखिए, और इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमने पट्टी को तैयार कर लिया है। अब हम अपनी स्लीव लेंगे। तो उल्टी साइड में मैंने एक पेपर चिपकाया हुआ है, ये कैनवास पेपर है, इससे हमारे डिजाइन में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। तो देखिए इनको हम ऐसे रखेंगे यहाँ से और इसके ऊपर हम ये वाली पट्टी रखेंगे। तो इसको हम इस साइड से रखेंगे, सीधी साइड को नीचे की तरफ करेंगे और उल्टी साइड को ऊपर की तरफ करेंगे। और यहाँ पे हमको थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन दबाते हुए सिलाई लगानी है ताकि जो हमने पहले सिलाई लगाई है वो सिलाई हमारी इसके अंदर चली जाए। तो इसलिए हमको थोड़ा सा ज़्यादा मार्जिन दबाते हुए इस पे सिलाई लगानी है। तो ये लीजिए, यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब यहाँ से देखिए इस पेपर को हम निकाल देंगे। ये वाला जो पेपर है इसको भी हम निकाल देंगे। तो देखिए हमने यहाँ से भी पेपर निकाल दिया है। अब इसको हम ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ से ऐसे मोड़ते हुए हम इसकी किनारी पे सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आपको फिनिशिंग के साथ में सिलाई लगानी है। इस तरह से आपको देखिए नाखून की मदद से इसको बिठाना है, ये देखिए इस तरह से, और इसकी बिल्कुल किनारी पे आपको सिलाई लगानी है। अब इसके बाद देखिए आप चाहें तो यहाँ पे तुरपाई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दूसरी सिलाई लगा रही हूँ। तो ये सिलाई भी हमने लगा ली है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद देखिए हम इस पे लेस अटैच करेंगे। तो मैंने कुछ इस तरह की लेस ली है। अगर आपके पास ऐसी लेस नहीं है तो आप कोई भी डिजाइन की इस पे लेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे इसको हम थोड़ी सी दूरी से इस तरीके से रखेंगे और इस लेस पे हम दोनों साइड में सिलाई लगा लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम इसकी ऊपर वाली साइड में भी सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा धागे हैं इनको हम कट कर देंगे। तो ये लीजिए हमारी स्लीव का डिज़ाइन बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कितनी सुंदर लग रही है ना हमारी स्लीव, और एकदम सिंपल सा डिज़ाइन है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और इस तरह के लेस के डिज़ाइन आजकल बहुत ही ज़्यादा trend में है और ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अपनी सिंपल कुर्ती को एक बहुत ही Beautiful designer kurti बना के तैयार कर सकते हो। आप देख सकते हो कितना प्यारा डिज़ाइन बनके हमारा रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि हर कोई इस सुंदर से और सिंपल से डिज़ाइन को अपनी ड्रेस पे आसानी से बना सके। आप देख सकते हो पहनने के बाद में बहुत ही ज़्यादा Beautiful लगेगी और ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ही आसान है। इस तरह की लेस मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं और आप कोई भी डिज़ाइन की लेस से बना सकते हैं। आपको ज़रूरी नहीं कि ये वाला डिज़ाइन आपको मिले, कोई और डिज़ाइन की लेस से भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। तो फ्रेंड्स, आपने अभी तक मुझे फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो करें और अपनी नोटिफिकेशन को ऑन रखें ताकि आपको मेरी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।